दोस्तों आज के इस वीडियो में हम IDFC बैंक के Rupay Credit Card को इंस्टेंटली Activate करना सीखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस अगर आप IDFC बैंक के अगर Rupay Credit Card को इंस्टेंटली Activate करना चाहते हैं तो आपके पास IDFC First Bank का पहले से कोई ना कोई क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपके पास या तो फर्स्ट क्लासिक होना चाहिए या फिर फर्स्ट मिलेनिया या first wow, first select, first wealth या फिर आपके पास फर्स्ट प्राइवेट क्रेडिट कार्ड। इनमें से अगर कोई भी क्रेडिट कार्ड है IDFC का तो आप इंस्टेंटली IDFC First Bank के Rupay Credit Card को Activate कर पाएंगे। लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं IDFC First Bank के Rupay Credit Card के फीचर्स के बारे में। एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात और बता दूं कि जो IDFC First Bank का Rupay Credit Card जिसे आप Activate करेंगे ये टोटली डिजिटल होगा, आपको किसी तरह का कोई भी फिजिकल कार्ड डिलीवर्ड नहीं किया जाएगा आपके एड्रेस के ऊपर। एंड अगर आपके पास जो कार्ड अभी मैंने आपको बताए हैं, अगर आपके पास इनमें से कोई भी क्रेडिट कार्ड नहीं है, अगर आप किसी भी क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करना चाहते हैं तो सभी क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में पिन कर दिया है। आप उस लिंक पर क्लिक करके इनमें से किसी भी क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले चलिए अब जानते हैं IDFC First RuPay Credit Card के बेनिफिट्स के बारे में। तो गाइस अगर आप IDFC First Bank के Rupay Credit Card को लेते हैं तो आपको सबसे पहले हंड्रेड परसेंट का कैशबैक मिलेगा अप टू टू हंड्रेड रुपीज़ का। लेकिन दोस्तों अगर आप दो सौ रुपये का कैशबैक लेना चाहते हैं तो आपको चार ट्रांजेक्शन करने होंगे पचास पचास रुपये के, तभी आपको दो सौ रुपये का कैशबैक मिलेगा। मतलब यह है कि अगर आप पहला ट्रांजेक्शन करते हैं पचास रुपये का तो आपको पचास रुपये का हंड्रेड परसेंट कैशबैक मिल जाएगा और इस तरह से आप पचास पचास करके चार बार में दो सौ रुपये का कैशबैक ले सकते हैं। लेकिन आपको ये ट्रांजेक्शन पंद्रह दिन के अंदर अंदर करने होंगे कार्ड के Activate करने के बाद। एंड उसके बाद अगर आप अपने Rupay Credit Card से दो हज़ार रुपये से ऊपर का ट्रांजेक्शन करते हैं तब आपको थ्री एक्स रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। लेकिन अगर आप दो हज़ार रुपये से नीचे का ट्रांजेक्शन करते हैं तब आपको वन एक्स रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। एंड उसके बाद अगर आप अपने जितने भी यूपीआई ट्रांजेक्शन करेंगे, अगर आप उनको ईएमआई में यानी कि इंस्टॉलमेंट में अगर कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप ये काम भी इस क्रेडिट कार्ड के साथ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ आपको एक बात नोट करनी होगी, अगर आप अपने इस क्रेडिट कार्ड से यानी कि आप अपने IDFC First RuPay Credit Card जो कि डिजिटल कार्ड है, अगर आप इससे इंश्योरेंस या फिर यूटिलिटी बिल पे करते हैं तब आपको वन एक्स रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। एंड बाकी जो रिवार्ड सिस्टम रहेगा जो आपका पुराना क्रेडिट कार्ड है IDFC का उसके अकॉर्डिंग रहेगा। एंड चलिए अब इसकी फ़ी के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को Activate करते हैं तो इसकी जो ज्वाइनिंग फ़ी रहेगी वो वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ रहेगी, जिसमें अठारह परसेंट जी एस टी आपको और देनी होगी। कुल मिला के आपको दो सौ पैंतीस रुपये ज्वाइनिंग फ़ी देनी होगी। एंड अगर एनुअल फ़ी की बात की जाए तो यहाँ आपको एनुअल फ़ी भी वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन प्लस अठारह परसेंट जी एस टी दो सौ पैंतीस रुपये हर साल पे करनी होगी। चलिए अब फाइनली बात करते हैं कि आपको किस तरह से इस क्रेडिट कार्ड को Activate करना है। तो इस कार्ड को Activate करने का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सिंपली आपको उस लिंक पे क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करते हैं तो लिंक पे क्लिक करने के बाद आप IDFC बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। सिंपली आपको Activate इंस्टेंटली वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है एंड उसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। एंड जैसे ही आप कंटिन्यू करते हैं तो आपका जो पुराना क्रेडिट कार्ड है IDFC बैंक का वो आपको शो हो जाएगा और आपके पुराने क्रेडिट कार्ड की जितनी भी लिमिट होगी वो आपके RuPay Credit Card पे इंस्टेंटली अप्लाई हो जाएगी। कुल मिलाकर अगर आपके पुराने क्रेडिट कार्ड की लिमिट एक लाख रुपए है तो आपके RuPay Credit Card की जो लिमिट है वो भी एक लाख रुपए ही होगी। कुल मिलाकर आपके पुराने क्रेडिट कार्ड की जो लिमिट होगी उसी को इस क्रेडिट कार्ड के साथ शेयर किया जाएगा। आपको इस बात का ख्याल रखना है। एंड उसके बाद यहाँ आपको बॉटम में एक एक्टिवेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको एक्टिवेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी को एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको फिर से कंफर्म करना है। एंड जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक करते हैं तो कंफर्म पे क्लिक करने के बाद आपका क्रेडिट कार्ड इंस्टेंटली Generate हो जाएगा और आप अपने इस क्रेडिट कार्ड को IDFC First Bank की एप्लीकेशन के अंदर जाके ईजिली मैनेज कर सकते हैं और आप इसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आप इसको फ़ोन पे पे ऐड करना चाहें तो आप फ़ोन पे पे ऐड कर सकते हैं। कुल मिलाकर आप किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन के अंदर ऐड करके आप यूपीआई ट्रांजैक्शन कर सकते हैं।